हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं Mayonnaise, home made Mayonnaise, ठीक है जी? जो हम बाहर से जाके इतनी एक्सपेंसिव लेते हैं और जो है वो जल्दी से ख़त्म हो जाती है तो ये जल्दी जल्दी से झटपट बन जाएगी घर पे ही, ठीक है? इसके लिए मैंने ये इंग्रेडिएंट्स ले लिए हैं, मैंने दो अंडे लिए हैं, नमक, चीनी, ऑयल और सिरका, ठीक है जी? दो अंडे मैंने ब्लेंडर में डाल दिए हैं। इनको मैंने जो है अच्छे से फेंटना है ब्लेंडर में, अच्छे से मैं इसको बीट करूँगी, ठीक है? ब्लेंडर में ये अच्छे से जब बीट होना शुरू हो जाएँगे तो मैं इनमें साथ साथ इंग्रेडिएंट्स ऐड करना शुरू कर दूँगी। सबसे पहले मैं इसमें नमक ऐड करूँगी, ठीक है? मैं ये जिसका टॉप है वो मैं ओपन कर रही हूँ इसका टॉप, ताकि मैं उसमें आराम आराम से जो है वो सारे इंग्रेडिएंट्स डालती जाऊँ, ठीक है? अच्छा, इसमें ब्लेंडर आपने बार बार बंद नहीं करना, आपने ब्लेंडर को चलते रहने देना है। सबसे पहले मैंने नमक डाला है इसके अंदर, ठीक है? मैंने नमक लिया हाफ़ टी स्पून और ये वन टेबल स्पून मैंने चीनी ली है, ठीक है? मैंने बाकी सारी चीनी नहीं डाली थी, ब्लेंडर में बहुत ज़्यादा वो चीनी उड़ना शुरू हो गई थी, इसलिए मैंने उस वक्त कैमरा ऑफ़ कर दिया था, लेकिन मैंने ब्लेंडर ऑफ़ नहीं किया, ठीक है? अब मैं इसमें सिरका ऐड कर रही हूँ one two one and half table spoon मैंने सिरका ऐड किया और वन मग मैं इसमें ऑयल ऐड कर रही हूँ, ठीक है जी? इसको और ऑयल बिल्कुल जो है वो नीट होना चाहिए, इसमें पानी वगैरह नहीं जाना चाहिए, नहीं तो आपकी जो है Mayonnaise वो ख़राब हो सकती है। अदरवाइज़ ये Mayonnaise बहुत बहुत अच्छी बनेगी। एटलीस्ट अगर आप इसको चाहें तो वन मंथ के लिए भी स्टोर कर सकते हैं और आपको पता है इसके अंदर कोई केमिकल्स नहीं मौजूद, ठीक है? ये बिल्कुल होममेड है, आप किसी किस्म का इसमें कोई केमिकल जो है वो ऐड नहीं हुआ हुआ और इसको आप जितनी देर तक रखना चाहें आप रख सकते हैं। ये देखिए मैंने ब्लेंडर को ऑफ़ नहीं किया, मैं साथ साथ उसको ब्लेंड कर रही हूँ, अच्छे से उसको ब्लेंड करना है Mayonnaise को, ठीक है? और आप अगर, मैंने तो डायरेक्ट अंडे डाल दिए थे, अगर आप चाहें तो आप सेपरेटली पहले प्याली में अंडे डाल के फिर आप उसमें ऐड करें ताकि कोई आपका अंडा ख़राब ना हो। अगर अंडा ख़राब हो तो तब भी Mayonnaise आपकी जो है वो ख़राब हो जाती है। तब फिर ये होता है कि जो Mayonnaise है वो बिल्कुल वाटरी वाटरी हो जाती है, ठीक है? मतलब वो थिकनेस में नहीं आएगी ना वो क्रीमी साइड पे आएगी, उसमें सिर्फ वो जो है ऑयल सेपरेट हो जाएगा और जो है अंडे जो हैं वो बीट हुए हुए सेपरेट हो जाएंगे। ये देखिए मेरी Mayonnaise बहुत अच्छी तरह से बीट हो गई है। देखें इतने अच्छी अच्छी वो क्रीमी क्रीमी जो लुक है उसकी आ गई और टेक्सचर भी बहुत अच्छा उसका आया है। जब मैंने लास्ट पे इसको, अब मैं इसको निकालूंगी। अच्छा, इसके लिए आप कोई भी जार ले सकते हैं, मैंने प्लास्टिक जार लिया है लेकिन एयर टाइट जार लिया है, ठीक है? इसको आपने वो जार नहीं लेना जो जिसमें एयर जाती हो या आप उसमें पानी चला जाए, ये ऐसी चीज़ में नहीं करना, नहीं तो आपका Mayonnaise बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा, ठीक है? अदरवाइज़ ये Mayonnaise जो है वो वन मंथ तक लास्ट कर सकता है, ठीक है? आप जितना चाहें आप बना के रख लें। मैं normally half jar full jar बना के रख लेती हूँ ताकि बच्चे जो हैं वो जब दिल करे वो निकालें और खा लें। अगर आप कहेंगे तो मैं आपको जो होममेड स्प्रेड होती है, चिकन स्प्रेड और होममेड जो वेजिटेबल स्प्रेड होती है वो भी बना के दिखाऊँगी, वो भी बहुत ईजी है और बाहर से बाहर के खाने से निस्बत ज़्यादा अच्छी बनती है घर में। ये मेरी Mayonnaise बिल्कुल रेडी हो गई है, क्रीमी क्रीमी बहुत यम्मी बनी थी। और क्योंकि मैं तो <laughs> सेपरेटली भी मुंह में डाल के चेक कर ली, खा के देख ली, बहुत मज़े की थी। ठीक है, देख लें मेरी क्रीमी क्रीमी वो रेडी है। Mayonnaise आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। Thank you, अल्लाह हाफिज़। और लास्ट में प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जल्दी जल्दी मेरे सब्सक्राइबर्स बढ़ा दें। Thank you.